दाकिया आया दाकिया आया वित्मंत्री के नाम अर्मानों की चिठी में आजाई है सीमा की चिठी वो हाउस हेल्प का काम करती हैं तो आए बढ़कर सुनाते हैं आखिर उन्होंने क्या लिखा है मेडम जी नमस्ते मेरा नाम सीमा है मैं लोगों के घरों में काम करती हूँ अनपढ़ हूँ इसलिए चिठी अपनी दीदी से लिखा रही हूँ जिनके यहां काम करती हूँ उन्हीं से अपना दुख्रा रोती रहती हूँ हमारी दीदी स्कूल में टीचर हैं वो खबरे देखती रहती हैं उन्होंने बताया कि आप सरकार हैं देश चलाती हैं और आप लोगों से सुझाव मांग रही हैं इसलिए यह चिठी बड़ी उमीद से आपको भेज रही हूँ मेडम जी हमें पैसे बहुत कम मिलते हैं हमें तो पैसे तै करने तक का हक नहीं हम कामवालियां किसी कानून के तहत नहीं आती जिसका जितना मन हो पैसे दे देता है हमें महीने के तीसो दिन काम करना होता है कोई भी छुट्टी नहीं देना चाता कुछ लोग तो बीमारी और छुट्टी लेने पर पैसे तक काट लेते हैं दीदी हमारे तीन बच्चे हैं दो को यहीं जुग्गी के स्कूल में भेशती हूँ लॉकडाउन लगा तो ओनलाइन पढ़ाई होने लगी मेरे पास कहां स्मार्टफोन, कहां इंटरनेट मैं अब राद दस बजे तक सोसाइटी में काम करती हूँ कम से कम एक बच्चे की पढ़ाई का खर्श तो निकल आए सरकारी स्कूल है ही नहीं आसपास जुग्यों में रहते हैं हम लोग बिजली तो घूस देकर मिल जाती है लेकिन हर साल छे महिने में जुग्की बदलनी पड़ती है कहते हैं सरकार गरीबों के लिए घर बनाती है एक पड़ोसी ने अप्लिकेशन लगवा दी पैसे भी ले लिया लेकिन कुछ मिला नहीं थोड़ी सी बच्चत थी डूप गई हमारी टीचर दीदी बता रही थी गरीबों के लिए मकान बने है मगर शहर से बहुत दूर दीदी काम यहां रहाय शुत्ती दूर दीदी गरीबों के घर बनाते समय क्या सरकार कुछ नहीं सोचती बताते हैं राशन फ्री मिलता है गरीबों को लेकिन हमें तो राशन कार्ड भी नहीं मिला एक ठेकेदार को घूस दी थी लेकिन फिर भी नहीं मिला मेरा पती मिस्त्री का काम करता है हम दोनों कमाते हैं तब किसी तरह शहर में जी पाते हैं घर भी पैसा भेजना होता है मैडम जी हम जैसे गरीबों के लिए आप जो इंतिजाम करती हैं, उसके बारे में पता ही नहीं चल पाता हर चीज का पैसा देना होता है, कोई सरकारी मदद नहीं मिलती दीडी बताती है, आप चाहें जो कर सकती है आपके यहां भी मेरी जैसे कोई न कोई सीमा काम करती होगी उसी से पूछ लीजेगा हमारा दर्ड इस बार कुछ ऐसा कर दीजे कि थोड़ी मदद हो जाए आपकी सीमा केंद्रिय वित्मंत्री के नाम दूर दरास से चिठ्थियां लिख कर भेज रहे हैं लोग उसी कड़ी में आज एक और चिठ्थी आई है चलिए देखते हैं ये चिठ्थी किसकी है और वो क्या कहना चाहता है वित्मंत्री जी से ये चिठ्थी है दिनेश कुमार की दिनेश लखीमपुर उत्तर प्रदेश से लिख रहे हैं वित्मंत्री जी के लिए अपने अर्मान क्या लिखा है उन्होंने? यही नहीं हर साल हमारी सेलरी बमुश्किल 3-4 फीस्ती बढ़ती है आपको तो पता ही है कि महंगाई के बढ़ने की रफ्तार इससे बहुत अधिक है इस बोड़तरी में परिवार के खर्चे पूरे करने बहुत कठिन होते जाते हैं अब अधिकारी वर्क को तो आसानी है लेकि 3rd और 4th कलास करे तो क्या करे किसी किसी विभाग में साल में दो बार सेलरी बढ़ती है लेकिन हमारे राजस विभाग वालों की ऐसी किसमत कहां आप देखिए कि हमसे हर सरकारी काम कराया जाता है चुनाव में ड्यूटी लगाई जाती है लेकिन हमें निर्वाचन कर्मी तक नहीं माना जाता मान दे तक नहीं मिलता इन कामों का आबादी सरवे हमसे कराया जाता है किसान सम्मान योजना में भी काम कराया गया पूरा डेटा हमने तयार किया लेकिन क्रेडिट मिल गया कर्शिवे भाग को सेलरी के नाम पर हाथ में 30,000 रुपे आते हैं एचारे मातर 800 सो रुपे सोची एतने पैसों में कहीं घर मिलता है किराय पर और तो और महीने में केवल 100 रुपे पेटरोल के लिए दिये जाते हैं स्टेशनरी के लिए भी 100 रुपे क्या भला 100 रुपे महीने में बाइक चल सकती है एक लीटर पेटरोल भी करीब इतने का ही है क्या सरकार क तो नहीं पता ये बात हमें न केंटीन की सुविधा न किसी तरहे के इलाज की विशेश सुविधा मिलती है हाँ अगर बड़ा खर्चा हो तो 40% तक रिएमबर्समेंट हो जाता है वहीं अगर कोई सरकारी करमचारी नौगरी के दोरान दिवंगत हो जाए तो अनुकंपा नौ करी में न तो प्रमोशन की उचित विवस्था है और ना ही कोई अन्ने सुविधा हैं कई मामलों में अब तो हमसे बहतर प्राइवेट वाले हैं मेडम जी सही कहें तो सिस्टम में होने के बाद भी सिस्टम से तरस्त हूँ थोड़ा रहम करिएगा मेडम जी पुरानी करेंशन का तो भरोसा हो सके मैं बजट को बहुत उमीद के साथ देख रहा हूं भवदिये दिनेश कुमार एक और चिठी आई है करदाता की चिठी है लिखा है निर्मला दीदी प्रणाम मेरा नाम देवेंद्र पानी ग्रही है 36 गड़के राइपूर का रहने वाला हूँ यहाँ एक मॉल के सुपर मार्केट में मैंनेजर हूँ दो से ढ़ाई बजे तक लंच का टाइम होता है आज मंगलवार का वरत है वक्त मिला तो सोचा बजेट से पहले आपसे अपनी बात कह दी वित्मंत्री जी यह चिठी है कि इमानदार करदाता की है सरकार हमेशा इमानदार करदाताओं की तारीफ करती है मुझे गर्व है कि मैं इमानदारी से टैक्स चुकाता हूँ बजट में सरकार ने हम करदाताओं के लिए तालिया भी बजवाई थी लेकिन वित्मंत्री जी अब जरुत इससे कुछ ज्यादा की है मुझे मेरी तन्खुआ टैक्स कटने के बाद मिलती है जिसे आप टीडियस कहते हो यानि कमाई हाथ में आने से पहले मेरा इंकम टैक्स जमा हो जाता है इसके बाद हर खर्चे पर जीस्टी देता हूँ फिर चाहे वो राशन हो, स्कूटर का पेट्रोल हो, मुबाईल का बिल हो या टीवी का रिचार्ज मेरी खपत के हर हिस्से पर सरकार टैक्स वसूलती है पेट काट कर हम जो बचट करते हैं, उसके रिटन पर भी टैक्स देता हूँ चाहे बैंक में डिवाजिट हो, या म्यूचल फ़न में निवेश वितमंत्र जी, बहुत सारे टैक्स लगते हैं हम पर, मगर चुकाने में उफ नहीं करते हम समझते हैं कि देश के सक्षम नागरी कोने के नाते, यह हमारी जमेदारी है लेकिन एक्सर इस सवाल का जवाब नहीं मिलता कि मेरे ही टैक्स से बनी चीजें मुझे नहीं मिलती सड़क मेरे ही टैक्स से बनती है, और टोल भी मैं ही जेता हूँ सरकारी अस्पताल और सकूल का कहना ही क्या, टैक्स भी बड़ता हूँ, निजे अस्पताल और सकूलों की फीज भी बड़ता हूँ वितमंत्र जी इन दिनों महंगाई की मार बड़ी है पहले हर महीने में पतनी रमा और बच्चों को दो पिक्चर दिखाता था रमा फिल्मों की शौकीन है, अब नहीं जा पाता, आना जाना फिल्म बहर खाने में अच्छा खासा पैसा खर्च हो जाता है क्या आप इतनी मजबूर हो कि हम टैक्स पेर के लिए कुछ नहीं कर सकती वित्मंत्री जी क्या आएकर छूट की सीमा पांच लाख रुपए नहीं हो सकती आपको तो पता ये कि टैक्सेबल इंकम पांच लाख रुपए से एक उपर निकल जाए तो टैक्स लग जाता है बचत पर टैक्स प्रोचसाहन यानि 80C सीमा भी सालों से नहीं बढ़ी देड़ लाख की ये लिमिट सेलरी से कटने वाली EPF बच्चों की स्कूल फीज और बीमा के प्रीमियम से ही भरी जाती है मैंने होम लोन लेकर घर खरीदा ELSS में भी इन्वेस्ट करता हूँ पर क्या फाइदा जब मैं टैक्स बेनिफिट का पूरा फाइदा नहीं ले सकता हो सके तो 80C की सीमा को इस साल बढ़ा दीजिए आप तो नई टैक्स ववस्था भी लाई थी वो बात लगे कि उससे लोगों ने पसंद नहीं किया वितमंत्री जी हमारी बच्चतों पर टैक्स छूट मिलनी चाहिए इतना तो हग बनता हमारा आपका बजट कंपनियों को भरपूर रहाते देता है देखे अब तो भारत में हम लोग अपनी कमाई पर कंपनियों से ज्यादा टैक्स देते हैं क्या आपको ये नाइंसा तो नहीं लिखती लिखना और भी बहुत कुछ है लेकिन लंच का समय खत्म हो के आए आप तो वितमंत्री हो थोड़ा लिखा बहुत समझना है मैं दफ्तर से छुट्टी लेकर इस बार पूरा बजट सुनूंगा निर्मला जी आपको हमारी इमानदारी की दुहाई है आपका देवेंद्र वितमंत्री के नाम हर्मानों के चिठी में आज हमारे पास है एक बेरोजगार यह वक के चिठी तो चलिए आपको सुनाते हैं वो इस चिठी में क्या लिख रहे हैं वो लिखते हैं वितमंत्री मैडम नमस्ते मेरा नाम संतोष मीना है राजस्थान के सीकर में रहता हूँ मैंने इसी साल B.S.C की परिक्षा गवर्नमेंट साइन्स कॉलेज से पास की है आठ नौ महीने हो गए नौकरी की तलाश में शहर शहर भड़क रहा हूँ एक इंटर्व्यू के लिए जैपू जा रहा था और मोबाइल पर खबरे पढ़ते हुए पता चला कि आप बजट बनाने के लिए लोगों की राय ले रही हैं तो मैं भी अपने मन की बाद आज आपको लिख रहा हूँ मैडम घर वालों का सामना करना मुश्किल हो रहा है मुझे नहीं पदा था कि बीस्ट करने के बाद नौकरी मिलने में इतनी मुश्किल आएगी बीटेक जैसे महेंगे कोर्स के लिए मेरे पास फीज भी नहीं थी पापा एक प्राइवेट कंपनी में स्टोर सूपरवाईजर है महेंगी पढ़ाई की फीज कहां से लाएं तो उन्होंने सरकारी कॉलेज में दाखिला दिलवा दिया मैं बाहर कहीं नौकरी करना चाता हूँ मगर कोई काम नहीं मिलता कम से कम सरकारी कॉलेजों में हर साल दाखिला लेने से पहले करियर काउंसिलिंग हो जाए तो कुछ राहत मिलेगी पता तो हो कि ग्रेजवेट होने के बाद नौकरी के मौके कहां मिल सकते है हर साल मेरे जैसे हजारों ग्रेजवेट बेरोजगारों की संख्या बढ़ा रहे है कल पिदा जी भी कह रहे थे कि नौइडा दिल्ली के सपने मत देख जहां प्राइवेट नौकरी मिले कर ले मेरी बहन भी है और उसकी शादी करनी है मैम मैडम मैंने इसी दिन के लिए तो दिन रात मेहनत करके फर्स्ट क्लास से बियसी बास नहीं की थी मैडम सुना था सरकार कोई नई सिक्षा नीती लाई है मगर हमारे कॉलेज तक तो वो पहुँची ही नहीं अब जहां जाओ हर कोई ट्रेनिंग मांगता है कॉलेज ने तो इतनी फीस लेकर भी कोई ट्रेनिंग नहीं दी कि जिससे मुझे काम मिल सके कैंपस प्लेस्मेंट जैसी चीजें सरकारी कॉलेजों में हो तो कितना अच्छा हो जाए मेरे जैसों को नौकरी मिल जाएगी और उध्योगों को अच्छे पेशेवाद कुछ करी है मैडम अब तो फॉज में भी इस थाई नौकरी नहीं मिलती चलिए मेरा बस टॉप आ गया है इसलिए अपनी बात यहीं खत्म कर रहा हूँ अगर इंटर्व्यू में पास हुआ और नौकरी मिली तो आपको जरूर खत लिखूँगा नमस्ते आपका संतोश मेरा